नमस्कार, The India Top देख रहे हैं आप और मेरा नाम शशांक पांडे है। जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष और मुंगेर के सांसद ललन सिंह ने अपने ट्विटर हैंडल से फिर से लालू राज को याद दिलाया है। उन्होंने अपने ट्विटर पर लालू यादव के राज्य में और राबड़ी देवी के राज्य में क्या-क्या होता था वो उन्होंने अपने ट्विटर के माध्यम से जिक्र किया है। उन्होंने कहा है कि हत्या, लूट और डकैती हर तरफ भ्रष्टाचार फैला हुआ था लालू राज में, और किस तरीके से नीतीश राज में विकास हुआ और Bihar की जनता खुशहाल है, इस तमाम चीज़ों को उन्होंने जिक्र किया है, अपने ट्विटर हैंडल से ट्वीट किया है। और लालू राबड़ी राज में किस तरीके से Bihar की जनता परेशान रहती थी, इस बात का उन्होंने जिक्र किया है। देखिए, अपने ट्विटर हैंडल पर उन्होंने लिखा है, हत्या, लूट, अपहरण, डकैती, हर ओर था भ्रष्टाचार, उस आतंकी राज से अब निकला हमारा Bihar और विकास की राह पर चल पड़ा है संपूर्ण Bihar. सभी बिहारी कह रहे हैं अब शुक्रिया नीतीश कुमार। सभी बिहारी अब नीतीश कुमार को शुक्रिया अदा कर रहे हैं क्योंकि Bihar जो है विकास की राह पर चल पड़ा है और लालू राबड़ी राज में भ्रष्टाचार, आतंक, लूट, डकैती सब फैला हुआ था और नीतीश कुमार के राज में चारों तरफ विकास की गंगा बह रही है। देखिए, ललन सिंह ने अपने ट्विटर हैंडल से ये पोस्ट किया है और लालू और राबड़ी राज को याद दिलाया है। बता दें कि बीते दिनों कल ही लालू यादव का पचहत्तरवां जन्मदिन था, पूरे हर्षोल्लास से मनाया गया। Bihar के जो भी कार्यकर्ता हैं, Bihar में राजद के कार्यकर्ता हैं, सभी ने बड़े हर्षोल्लास से लालू यादव का जन्मदिन मनाया। और आज जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने लालू राज को याद दिलाया है किस तरीके से लालू राज में डकैती होती थी, चोरी होती थी, दिन दहाड़े लोगों की हत्या कर दी जाती थी, भ्रष्टाचार फैला हुआ था हर जगह। उसी राज को ललन सिंह ने याद दिलाया है और ये भी कहा है कि किस तरीके से नीतीश राज में विकास की गंगा बह रही है, हर तरफ बिहारियों अब नीतीश कुमार को धन्यवाद कह रहे हैं। देखिए, बहुत सारी बातों को उन्होंने याद दिलाया कि किस तरीके से लालू राज में Bihar की जनता भटक रही थी और नीतीश राज में अब सबको काम मिलने वाला है, हर तरफ फैक्ट्रियां खुल रही हैं, हर तरफ सड़कें बन रही हैं, तो यानी विकास की जो गंगा है वो बह रही है और बिहारी जो हैं, सभी बिहारी अब नीतीश कुमार को धन्यवाद कह रहे हैं। और लालू राज में किस तरीके से बिहारी परेशान हुआ करते थे, इन सभी चीज़ों का जिक्र किया है ललन सिंह ने। जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह लगातार लालू परिवार पर हमलावर रहते हैं और हमेशा Bihar की जनता को ये याद दिलाते रहते हैं कि 2005 से पहले का Bihar कैसा था और 2005 के बाद का Bihar कैसा, आप सभी देख लीजिए। वहीं अगर बात करें नीतीश कुमार की, तो नीतीश कुमार भी याद दिलाते रहते हैं और वो हमेशा कहते हैं कि 2005 से जब हमें काम करने का मौका मिला तो हमने हमेशा काम किया है और आप सभी देख लीजिए कि हमने कितना काम किया है। वहीं बात करें अगर नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव की, तो तेजस्वी यादव ने हाल में ही रिपोर्ट कार्ड पेश किया था Bihar सरकार का रिपोर्ट कार्ड कि Bihar सरकार कई मुद्दों पर फेल है। और आज जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने लालू और राबड़ी राज को याद दिला है कि किस तरीके से उन्होंने नाम तो नहीं लिया है, लेकिन इशारों इशारों में बता दिया है कि हर तरफ भ्रष्टाचार, लूट, डकैती फैली हुई थी और अब किस तरीके से Bihar बदला है, विकास की राह की तरफ बढ़ पर चला है Bihar. अब देखने वाली बात यह है कि जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह के इस ट्वीट के बाद राजद किस तरीके से बयानबाजी करती है या फिर क्या रुख अपनाती है। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और देखते हैं The India Top.